So hello guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी BankNifty के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर इस वीडियो में आपको जानकारी मिल जाएगी। तो जो भी लोग इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, जो ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी मैं इस चैनल पे निफ्टी BankNifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। साथ ही साथ आपको मेरे चैनल के ऊपर एजुकेशन पर्पस के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे, जैसे कि Option chain analysis के ऊपर, टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, साथ ही साथ स्टॉक एनालिसिस के ऊपर भी वीडियोस आपको इस चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपने मेरी चैनल मेंबरशिप अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो प्लीज़ जल्दी से कर लो। चैनल मेंबरशिप के अंदर आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं। तो एक्स्ट्रा बेनिफिट्स क्या मिलते हैं? तो फर्स्ट आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए important buy and sell level मिलता है निफ्टी BankNifty के लिए। डे ट्रेडिंग के लिए आपको इम्पोर्टेंट स्टॉक्स मिलते हैं, इम्पोर्टेंट गाइडेंस मिलता है, साथ ही साथ आपको एक्सपायरी के लिए निफ्टी BankNifty के लिए स्ट्रेटेजी मिलती है। इसके साथ साथ कौन से स्टॉक आपको आपके पोर्टफोलियो में ऐड रखने चाहिए इसके बारे में भी एडवाइजरी मिलता है। साथ ही साथ आपके क्वेरीज का आपको अर्ली रिप्लाई मिलता है और इन सब बेनिफिट्स के साथ साथ आपको एजुकेशन पर्पस के ऊपर वीडियोस भी मिलते रहेंगे, जैसे कि Option chain analysis के ऊपर, कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर, टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको चैनल मेंबरशिप के अंदर मिलते हैं। तो इसलिए जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहां से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। सो, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो निफ्टी के साथ। तो निफ्टी की आज की क्लोजिंग आई है 14,906 के पास। तो आज की एक्सपायरी निफ्टी ने 15,000 से नीचे कर दी है और 100 पॉइंट्स गिर कर निफ्टी बंद हुआ है और दो ट्रेडिंग सेशन से निफ्टी लगातार हमें निगेटिव क्लोजिंग देता हुआ दिखाई दे रहा है, निगेटिव कैंडल फॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जैसे ही निफ्टी ने 15,100 के ऊपर ट्राई किया जाने के लिए, लेकिन वहां से निफ्टी के अंदर हमें गिरावट जो है वो कंटिन्यू होती हुई दिखाई दी। तो ये एक करेक्शन फेज हो सकता है, कंसोलिडेशन फेज हो सकता है, यानी कि अगर निफ्टी को और ऊपर जाना है तो थोड़ा बहुत यहाँ पे कंसोलिडेशन होगा। और जैसे मैंने आपको पिछले ट्रेडिंग सेशन में कहा था कि अगर निफ्टी 14,900 और 15,000 का लेवल क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड रखता है तो भी यहाँ से पॉसिबिलिटीज बने हुए हैं। ऐसा नहीं कि 15,000 का लेवल टूट गया तो अभी यहाँ से निफ्टी निगेटिव ही चलेगा। तो अभी भी 14,900 का लेवल निफ्टी ने क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड रखता हुआ हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो जब तक ये लेवल होल्ड है तब तक निफ्टी के अंदर ज़्यादा गिरावट नहीं होगी। अभी भी अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी 900 के नीचे जाता है तो यहाँ से और 200 पॉइंट्स तक की हमें गिरावट जो है वो देखने को मिल सकती है और फिर यहाँ से निफ्टी हमें एक बाउंस बैक दिखाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो, अभी अगर हम लोग देखें Option chain डेटा निफ्टी का, तो मेरे सामने नेक्स्ट एक्सपायरी का Option chain डेटा है। तो कॉल साइड में हम लोग देखें तो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो 15,000 के लेवल के ऊपर बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो फिलहाल रेजिस्टेंस 15,000 के ऊपर है और जब तक निफ्टी इस रेजिस्टेंस जोन के ऊपर टिक जा टिक नहीं जाता है तब तक अपसाइड के पॉसिबिलिटीज कम हैं। तो यहाँ पे ये भी हो सकता है निफ्टी हमें 14,800 से लेके 15,000 के बीच में और एक से दो सेशन के लिए कंसोलिडेशन करता हुआ दिखाई देगा और फिर जाके हमें 15,000 के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग मिलेगी और निफ्टी हमें फिर 15,300 और 400 के नेक्स्ट रेजिस्टेंस जोन में बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो कॉल साइड में आज सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हमें दिखाई दे रही है 15,000 के ऊपर और 15,100 के ऊपर। तो निफ्टी के लिए थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है 15,000 और 15,100 के ऊपर जाने के लिए। अगर ये रेजिस्टेंस पार हो गया तो हमें एक अच्छी खासी रैली जो है वो 15,300 एंड 400 के तरफ जाती हुई निफ्टी के अंदर दिखाई दे सकती है। तो डाउन साइड की अगर बात करें तो देखिए पुट साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है 14,000 के ऊपर। वही सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो हमें बना हुआ दिखाई दे रहा है वो है 14,500 के ऊपर। वही पुट साइड में आज सबसे ज़्यादा एडिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज़्यादा हमें एडिंग जो दिखाई दे रही है वो दिखाई दे रही है 14,900 के ऊपर और सेकेंड हाईएस्ट 14,000 के ऊपर है। तो अभी देखिए ये पूरा मंथली एक्सपायरी है, तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, नेक्स्ट वीक के लिए मार्केट जो है वो थोड़ा वोलेटाइल हो सकता है। तो यहाँ से अगर हम लोग सपोर्ट की बात करें इस Option chain डेटा के ऊपर से, तो अगर निफ्टी 900 ब्रेक करता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तो यहाँ से निफ्टी हमें 14,700 और 14,500 की तरफ भी बढ़ता हुआ दिखाई देगा।
अगर 900 के ऊपर स्टेबल हो जाता है तो यहाँ से निफ्टी हमें 15,300 तक का लेवल तो दिखा ही सकता है। यहाँ पे हम लोग ये कंफर्म कह सकते हैं कि अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में 900 ब्रेक नहीं होगा तो यहाँ से निफ्टी हमें डेफिनेटली 15,200 300 तक तो जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो Option chain डेटा हमने निफ्टी के लिए देख लिया है, तो चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर निफ्टी 50 के। So market continues to witness a lack of upside momentum and corrected to close the gap around 14,900 it has seen as on 18th May. तो फिलहाल ये गैप जोन के पास निफ्टी हमें आता हुआ दिखाई दे रहा है। So as of now short term technical conditions of the market appears like a correction in the process, uh, while it is subject to further price action evolution. So यहाँ पे ये देखना इंपॉर्टेंट रहेगा कि 15,000 के ऊपर अभी निफ्टी सस्टेन होता है कि नहीं। अगर निफ्टी 15,000 के ऊपर नहीं जाता है नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में तो और 200 पॉइंट्स का करेक्शन हम लोग निफ्टी के अंदर देख सकते हैं और फिर जाके निफ्टी हमें वहां से एक बाउंस बैक दिखा सकता है। सो निफ्टी के आज की अगर बात की जाए तो आज निफ्टी की ओपनिंग कहाँ पे हुई थी? ओपनिंग हुई थी 15,042 के पास और इंट्राडे हाई था 15,069 के पास और थ्रू आउट द सेशन निफ्टी हमें आज गिरता हुआ दिखाई दिया और डाउन साइड के लिए 14,884 का लो किया था, लेकिन अभी भी डाउन साइड के लिए इंट्राडे में 14,880 का सपोर्ट निफ्टी ने होल्ड रखा हुआ है और वहां से हमें एक अच्छी खासी बाइंग आती हुई दिखाई दी और निफ्टी ने क्लोजिंग बेसिस के ऊपर फाइनली 900 का लेवल जो है वो होल्ड रखा हुआ दिखाई दे रहा है। सो, अभी यहाँ से आगे की अगर बात की जाए तो इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स क्या रहेंगे, तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 14,880 का लेवल। अगर निफ्टी इस लेवल को ब्रेक करता है और इसके नीचे 30 से 40 मिनट तक स्टेबल हो जाता है नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तो यहाँ से निफ्टी हमें 14,830 तक गिरता हुआ दिखाई देगा। फिर डाउन साइड के लिए 830 और 810 ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है और अगर ये ब्रेक होता है तो यहाँ से थोड़ी चिंता की बात होगी। फिर निफ्टी हमें 14,750 एंड 700 के तरफ गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। सो ये डाउन साइड के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे। अपसाइड की बात करूँ तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 14,950 का लेवल। अगर इस रेजिस्टेंस को पार कर लिया तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 15,050 का लेवल और उसके बाद में 15,130 का लेवल। ये निफ्टी के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके।
और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो, अभी निफ्टी के लिए हमने देख लिया है, तो चलते हैं अभी बैंक निफ्टी के ऊपर। सो, अभी मेरे सामने बैंक निफ्टी का one day candlestick pattern chart है और निफ्टी बैंक की आज की क्लोजिंग आई है 33,334 के पास। तो निफ्टी बैंक भी 300 पॉइंट्स गिर कर बंद हुआ है। फिलहाल अगर हम लोग देखें क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तो निफ्टी बैंक 33,000 का लेवल होल्ड रखा है, लेकिन इम्पोर्टेंट क्या था, ये लेवल होल्ड रखना। वो लेवल आज निफ्टी बैंक ने तोड़ दिया है फिर से और उसके नीचे क्लोजिंग मिली है। तो अभी हम लोग फर्स्ट Option chain डेटा देख लेते हैं निफ्टी बैंक का। सो कॉल साइड में अगर हम लोग देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है। सो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो है 34,000 के ऊपर और सेकेंड हाईएस्ट 33,500 के ऊपर। वही कॉल साइड में आज सबसे ज्यादा राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज्यादा राइटिंग हुई है 34,000 के लेवल के ऊपर। तो निफ्टी बैंक के लिए मैंने पहले भी कहा है कि 33,000 अगर क्लियर होता है तो 34,000 तक की रैली हम लोग देख सकते हैं। फिर जाके 34,000 के ऊपर एक रेजिस्टेंस है जो पार करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है निफ्टी बैंक के लिए, और कुछ ऐसा ही हमें दिखाई दे रहा है। जैसे ही 34,000 के पास निफ्टी बैंक पहुंचा और वहां से हमें गिरावट जो है वो आती हुई 3 दिन से दिखाई दे रही है। तो फिलहाल एक सपोर्ट तो टूट गया है 33,500 का। अभी देखना इंपॉर्टेंट है कि 33,000 का सपोर्ट निफ्टी बैंक कब तक होल्ड रखता है। तो अगर 33,000 ब्रेक होता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तो यहाँ से और 1000 से 1500 पॉइंट्स का करेक्शन हम लोग निफ्टी बैंक के अंदर भी देख सकते हैं। वही डाउन साइड की बात करें तो देखिए डाउन साइड के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट कहाँ पे है, तो पुट साइड में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 33,000 के ऊपर और 32,000 के ऊपर। वही पुट साइड में आज सबसे ज्यादा एडिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज्यादा हमें एडिंग जो दिखाई दे रही है वो दिखाई दे रही है 33,000 के ऊपर और 32,000 के ऊपर। तो जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है 33,000 का तो यहाँ से 1000 से 1500 पॉइंट्स की गिरावट हम लोग देख सकते हैं। तो डाउन साइड के लिए first important support Nifty bank के लिए बना हुआ है 33,000 के ऊपर, और अगर ये ब्रेक होगा तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें 32,000 तक गिरता हुआ भी दिखाई दे सकता है। सो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है इस Option chain डेटा के ऊपर से। तो अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर निफ्टी बैंक के, और मैं इंट्राडे में इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो है वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपडेट कर देती हूँ। तो अगर आपने मुझे टेलीग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो।
यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट अपलोड कर देती हूँ जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहते हैं इंट्राडे के लिए, और कितने मिनट्स का कैंडल स्टिक पैटर्न आपको लगेगा, थर्टी मिनट्स का, फिफ्टी मिनट्स का, वो मैं वहाँ पे अपडेट कर देती हूँ। तो आपने अगर मुझे यहाँ पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम चैनल की लिंक आपसे शेयर की हुई है। तो अभी बात करते हैं निफ्टी बैंक के बारे में। तो देखिए निफ्टी बैंक की आज की ओपनिंग हुई थी thirty three thousand six ninety two के पास, वहां से निफ्टी बैंक ने हाई किया था thirty three thousand eight thirty three का और लो किया था thirty three thousand two seventy three का। और आज इंट्राडे लो से हमें अच्छी खासी रिकवरी आती हुई दिखाई दी और निफ्टी बैंक फिलहाल thirty three thousand three hundred के ऊपर बंद हुआ है। लेकिन यहाँ पे thirty three thousand five hundred का लेवल इम्पोर्टेंट था, लेकिन उसके नीचे निफ्टी बैंक ने आज क्लोजिंग दी है। तो अभी देखिए यहाँ से सपोर्ट और रेजिस्टेंस के क्या लेवल्स रहेंगे। फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा thirty thirty three thousand two one zero का लेवल। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरफ बढ़ता हुआ दिखेगा, जो कि है थर्टी थ्री थाउजेंड एटी की तरफ। अगर ये भी होल्ड नहीं होता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा thirty two thousand eight fifty का लेवल। अगर अपसाइड की बात करें तो देखिए अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस है thirty three thousand five one zero का लेवल। अगर ये पार होता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस thirty three thousand seven fifty का लेवल रहेगा। उसके बाद में thirty three thousand eight ninety और थर्टी फोर थाउजेंड एटी का लेवल। ये अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.